नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 5 September 2018। स्वागत है आपका हिंदू एडिटोरियल डिस्कशन में। सबसे पहले हम नज़र डाल लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला आर्टिकल यहाँ पे तेलंगाना की राजनीति के बारे में है, नहीं इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए नहीं डिस्कस करेंगे। नीचे ये आर्टिकल सीरिया से संबंधित है, डिस्कस करेंगे सीरिया में क्या कुछ चल रहा है। बीच में ये बड़ा आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अफगानिस्तान की सिचुएशन के बारे में, इसे हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। नीचे ये आर्टिकल ये भी इंपॉर्टेंट है आर्टिफिशियल हिप डिवाइस के बारे में, एक इंपॉर्टेंट इशू है, एथिक्स में केस स्टडी भी आ सकती है इस इशू के ऊपर। यहाँ पर आज वेडनेसडे है और इंटरव्यू प्रकाशित हुआ है केरल के मुख्यमंत्री के साथ। राजनीति से संबंधित बातें हैं, ज़्यादातर नहीं डिस्कस करेंगे। आज का कोट है नेहरू का, वो पर्सन जो बार-बार और बहुत ज़्यादा अपने गुणों के बारे में बात करता है वो पर्सन लीस्ट वर्चुअस होता है, लीस्ट गुणवान होता है। तो एथिक्स में कई बार इस प्रकार की बातें लिखनी पड़ती हैं, आप इस कोट का इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल अफगानिस्तान की सिचुएशन के बारे में है। आप जीएस पेपर टू के इन टॉपिक्स के साथ आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। पिछले साल यूएसए के राष्ट्रपति ट्रंप के द्वारा अफगानिस्तान के लिए नई साउथ एशिया पॉलिसी बनाई गई। ट्रंप को लगता था कि अफगानिस्तान के लिए बनाई गई इस नई पॉलिसी से अफगानिस्तान में पीस के लिए कोई रीजनल सॉल्यूशन निकल के आएगा, अफगानिस्तान में इकोनॉमिक डेवलपमेंट आएगी और वहां पर सिक्योरिटी सिचुएशन इंप्रूव होगी। लेकिन देखो, लगभग एक साल के बाद ट्रंप की साउथ एशिया पॉलिसी अफगानिस्तान के लिए कारगर साबित होती नहीं दिखाई दे रही है। क्यों? क्योंकि हाल फिलहाल में तालिबान काफी ज्यादा मजबूत हुआ है अफगानिस्तान के अंदर। कुछ ही दिनों पहले अफगानिस्तान की एक सिटी गजनी, जो कि काबुल से सिर्फ 150 किलोमीटर दूर है, मैप में आप लोकेशन देख लीजिए गजनी की, यहां पर देखो काबुल से सिर्फ 150 किलोमीटर की दूरी पर तालिबान के हजार लड़ाकों ने इस सिटी पर कब्जा कर लिया। हालांकि ये कब्जा जारी रखा सिर्फ दो या तीन दिनों के लिए। उसके बाद यूएस की स्पेशल फोर्सेस और अफगानिस्तान की नेशनल डिफेंस फोर्सेस ने अटैक किया गाजी सिटी पर और गाजी सिटी को तालिबान के चुंगल से छुड़वा लिया। लेकिन देखो, यूएसए को अपनी इंटेंस एयर पावर का इस्तेमाल करना पड़ा ताकि गजनी सिटी से तालिबान को खदेड़ा जा सके। और गजनी सिटी जो पहले ठीक-ठाक रूप से समृद्धि की राह पर थी, तालिबान के इस अटैक के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है गजनी सिटी में। कहने का एसेंस साफ है, यूएसए की अफगानिस्तान पॉलिसी काम नहीं कर रही है इफेक्टिव रूप से। तालिबान जो है कोऑर्डिनेटेड रूप से अफगानिस्तान के अंदर कहीं भी अटैक कर पा रहे हैं और अफगानिस्तान की फोर्सेस यूएसए की फोर्सेस के साथ मिलकर तालिबान को रोक नहीं पा रहे हैं। ईद के मौके पर तीन दिन का सीज फायर ऑर्गेनाइज हुआ था तो उस समय लगने लगा था शायद तालिबान जो है पीस प्रोसेस में अब पार्टिसिपेट करेगा। इवन उसके भी बाद यूएसए के स्पेशल एनवॉय तालिबान के ऑफिशियल्स के साथ मिले कतर दोहा में, फिर भी पीस प्रोसेस जो है वो सिरे नहीं चढ़ सकी। इवन पिछले छह महीनों में यूएसए के द्वारा पाकिस्तान को भी काफी ज्यादा प्रेशराइज किया गया है कि आप तालिबान के मिलिटेंट्स को शरण देना, शेल्टर देना, मदद देना बंद कीजिए, लेकिन पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। गजनी सिटी में जो अभी अटैक हुआ था, इस अटैक के बाद अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ घनी ने आरोप लगाया कि देखो, जिन तालिबान मिलिटेंट्स ने गजनी सिटी पर अटैक किया था और वो हमले में घायल हुए, उन तालिबान मिलिटेंट्स का इलाज चल रहा है पाकिस्तान में। इवन गजनी के ऊपर अटैक करने वाले तालिबान मिलिटेंट्स में कई सारे पाकिस्तानी भी शामिल थे और लश्कर तोयबा के भी कई सारे मेंबर्स शामिल थे। ये सारी बातें बोली गई अफगानिस्तान के राष्ट्रपति घनी के द्वारा। पिछले एक साल में वायलेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है अफगानिस्तान में। यूएन की एक रिपोर्ट के अनुसार डेली ऑलमोस्ट नौ लोगों की डेथ होती है वायलेंस की वजह से अफगानिस्तान में। गजनी सिटी के ऊपर अटैक के बाद अफगानिस्तान में बहुत सारे सीनियर ब्यूरोक्रेट्स को हटाया गया, नए लोगों की नियुक्ति हुई, लेकिन देखो साफ तौर पे जाहिर है कि इस सिचुएशन में कैसे इलेक्शन संभव होगा। अफगानिस्तान में 2019 में इलेक्शंस होने हैं, लेकिन सिचुएशन अगर इसी प्रकार से खराब रही तो इलेक्शन संभव नहीं हो पाएगा अफगानिस्तान में। नेक्स्ट देखो आर्टिकल में कहा जाता है यूएसए की जो अफगानिस्तान पॉलिसी है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है। कैसे? हाल ही में रशिया के द्वारा मास्को में मल्टीनेशनल टॉक्स ऑर्गेनाइज की गई। मकसद था अफगानिस्तान में पीस इस्टेब्लिश की जाए। मल्टीनेशनल टॉक्स में तालिबान के रिप्रेजेंटेटिव्स ने भी पार्टिसिपेट किया। शुरुआत में अफगानिस्तान की सरकार भी पार्टिसिपेट करने वाली थी इस बातचीत में, लेकिन यूएसए के दबाव में आके अफगानिस्तान की सरकार ने मास्को में हुई इस बातचीत में अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को सेंड करने से इनकार कर दिया। लेकिन देखो उसके बाद यूएसए के ऑफिशियल, यूएसए के स्पेशल एनवॉय तालिबान के रिप्रेजेंटेटिव से, उन्हीं रिप्रेजेंटेटिव्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था मास्को में, उन्हीं रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ यूएसए के एनवॉय बातचीत करते हैं। अगर देखो तालिबान के उन रिप्रेजेंटेटिव से बातचीत करनी ही थी यूएसए को, तो फिर अफगानिस्तान की सरकार को क्यों रोका गया? इवन आप ईरान का एंगल देख लीजिए, जो ये जाहिर करता है यूएसए की जो पॉलिसी है काफी कंफ्यूज्ड है।
यूएसए अब ईरान को आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा है, ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा के। आप अगर मैप पे नजर डालोगे, देखो अफगानिस्तान का बॉर्डर मिलता है ईरान के साथ और इवन पाकिस्तान का भी बॉर्डर मिलता है ईरान के साथ। अगर देखो यूएसए की टेंशंस बढ़ती हैं ईरान के साथ बहुत ज्यादा, तो उसका फर्क इस रीजन पर भी देखने को मिलेगा साफ तौर पे। सेकंड पॉइंट, अगर देखो ईरान और यूएसए के बीच टेंशंस बढ़ती हैं तो यूएसए का सारा फोकस ईरान के ऊपर होगा। अफगानिस्तान में पीस इस्टाब्लिश करने पर यूएसए का फोकस नहीं होगा। आप पुराने एग्जांपल्स की बात कर लीजिए, 2003 में जब यूएसए के द्वारा इराक के ऊपर अटैक किया गया तो अफगानिस्तान से यूएसए का ध्यान हट गया। 2011 में जब लीबिया के ऊपर अटैक किया गया यूएसए के द्वारा, इंटरवेंशन आप कह सकते हो, अटैक वर्ड अगर कंट्रोवर्शियल है तो, तब भी अफगानिस्तान के ऊपर से यूएसए का ध्यान हट गया। उसके बाद 2014 में जब सीरिया में इनडायरेक्टली यूएसए के द्वारा इंटरवेंशन किया गया, तब भी अफगानिस्तान के मुद्दे से ध्यान हट गया। अभी भी देखो अगर ईरान पे फोकस होता है यूएसए का तो अफगानिस्तान यूएसए के रडार से हट जाएगा और सिचुएशन और ज्यादा वोलेटाइल हो जाएगी अफगानिस्तान के अंदर। तीसरा पॉइंट, देखो ईरान एक इंपॉर्टेंट अल्टरनेटिव प्रेजेंट करता है लैंडलॉक्ड अफगानिस्तान को एक्सेस करने के लिए। यहां पर चाबहार पोर्ट इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया है और पाकिस्तान को बाईपास करके अफगानिस्तान को एक्सेस करने के लिए चाबहार पोर्ट एक इंपॉर्टेंट माध्यम है। यूएसए को देखो एक बात समझनी होगी, अगर ईरान के साथ यूएसए के रिलेशंस खराब नहीं होते तो ईरान को इस्तेमाल किया जा सकता था यूएसए के द्वारा अफगानिस्तान में सप्लाईज पहुंचाने के लिए। अभी यूएसए डिपेंडेंट है पाकिस्तान के ऊपर ताकि अफगानिस्तान में सप्लाईज पहुंचाई जा सकें। अफगानिस्तान के नॉर्थ में जो कंट्रीज हैं वो रशिया के एलाई कंट्रीज हैं, वो अपने दरवाजे यूएसए के लिए नहीं खोलते अफगानिस्तान में सप्लाईज पहुंचाने के लिए। तो अगर ईरान के साथ इंडिया के रिलेशंस अच्छे होते हैं, चाबहार पोर्ट डेवलप होता है, तो यूएसए भी चाबहार पोर्ट को यूज कर सकता है, बस प्रोवाइडेड ईरान के साथ यूएसए के रिलेशंस खराब ना हो। अगर ईरान के साथ यूएसए के रिलेशंस ठीक ठाक रहते हैं तो पाकिस्तान पे डिपेंडेंसी खत्म हो जाएगी यूएसए की। यूएसए और बेहतर ढंग से कोशिश कर सकेगा पाकिस्तान को प्रेशराइज किया जा सके, वो तालिबान के मिलिटेंट्स को शरण देना बंद करें। अब हम बात करते हैं इंडियन एंगल की। शुरुआत में हमने डिस्कस किया था अफगानिस्तान की सरकार तालिबान के साथ बातचीत करना चाहती थी मास्को में, लेकिन यूएसए के दबाव में आके अफगानिस्तान की सरकार ने बातचीत में हिस्सा नहीं लिया। इवन यूएसए के एनवॉय भी तालिबान के ऑफिशियल्स से मिले कतर दोहा में।
तो एक बात यह जाहिर होती है, अगर देखो अफगानिस्तान में फ्यूचर में कोई ऐसा पीस एग्रीमेंट साइन होता है जिसमें पावर हाथ लगती है तालिबान को, तो इंडिया का क्या स्टैंड होगा? अभी तक तो देखो इंडिया का स्टैंड हमेशा से तालिबान के अगेंस्ट ही रहा है, लेकिन अगर कोई पीस एग्रीमेंट साइन होता है और अफगानिस्तान में पावर तालिबान के हाथ लगती है तो तालिबान के संदर्भ में इंडिया को अपना स्टैंड चेंज करना होगा। देखो जब उन्नीस सौ छियानवे से लेके 2001 के बीच अफगानिस्तान में तालिबान का कब्जा था, तो उस समय तालिबान के साथ हमारे किसी प्रकार के कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं थे। लेकिन अब अगर पीस एग्रीमेंट के बाद फिर से सत्ता में आता है तालिबान अफगानिस्तान में, तो इंडिया को क्या अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस इस्टाब्लिश करने चाहिए तालिबान के साथ या फिर नहीं करने चाहिए, इस चीज पर इंडिया को गहराई से विचार करना होगा। वैसे कुछ एक्सपर्ट्स का यह कहना है तालिबान के साथ हमें कुछ ना कुछ कम्युनिकेशन लिंक्स इस्टाब्लिश करने चाहिए, क्योंकि अगर भविष्य में तालिबान के हाथ पावर लग जाती है अफगानिस्तान में, देखो इंडिया की काफी सारी इन्वेस्टमेंट है अफगानिस्तान में, अगर तालिबान के साथ हमारा कोई कम्युनिकेशन लिंक नहीं रहता तो पाकिस्तान के हाथ एक खुला मैदान लग जाएगा, पाकिस्तान अपनी डोमिनेंस इस्टाब्लिश कर लेगा अफगानिस्तान में, जो इंडिया कभी नहीं चाहता। फिलहाल इंडिया की कोशिश ये होनी चाहिए कि अफगानिस्तान को हर एक वो मदद मुहैया करवाई जाए ताकि अगले साल अफगानिस्तान में कंडक्ट होने वाले इलेक्शंस शांतिपूर्वक ढंग से कंडक्ट हों। इंडिया ने अफगानिस्तान को जो मदद दी है ऑलमोस्ट दो बिलियन डॉलर्स की, हालाँकि ये आंकड़ा अभी बढ़ भी गया होगा, इस मदद की वजह से इंडिया की सॉफ्ट पावर काफी ज्यादा है अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान के जो लोग हैं वो इंडिया को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। लेकिन देखो हाल फिलहाल में इंडिया ने अफगानिस्तान में बड़े प्रोजेक्ट्स को डेवलप करना बंद कर दिया है। पहले तो इंडिया ने अफगानिस्तान की पार्लियामेंट को बनाया, सलमा डैम को बनाया, लेकिन अब इंडिया छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स पे ज्यादा फोकस कर रहा है, जैसे कि ड्रिंकिंग वाटर प्लांट्स कई सारी सिटीज के लिए इंक्लूडिंग काबुल के लिए, और भी छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स जैसे low cost housing, health and education department में, इन छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स पे इंडिया ज्यादा फोकस कर रहा है। लेकिन इंडिया को और ज्यादा मदद करनी चाहिए अफगानिस्तान को अपने रीजनल स्टेटस को देखते हुए, ना सिर्फ डेवलपमेंट के डोमेन में बल्कि डिफेंस के डोमेन में भी। तो अभी फिलहाल इंडिया अफगानिस्तान को हेलीकॉप्टर्स दे सकता है, लेटेस्ट और एडवांस्ड इंजीनियरिंग की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर सकता है। इंडिया को देखो यूएसए के दबाव में आके चाबहार पोर्ट के डेवलपमेंट का जो प्लान है इंडिया को वो छोड़ना नहीं चाहिए। हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं विजय गोखले, वो अगले हफ्ते काबुल में जाएंगे और वहां पर तीन देशों के रिप्रेजेंटेटिव्स की मुलाकात होगी, इंडिया, ईरान और अफगानिस्तान। ये एक काफ़ी अच्छा संकेत है क्योंकि अगर देखो चाबहार पोर्ट अच्छे से डेवलप होता है तो अफगानिस्तान को एक्सेस करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। इस वजह से इंडिया को कतई यूएसए का प्रेशर नहीं मानना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आता है सार्क से संबंधित। सार्क देखो अभी फिलहाल ठंडे बस्ते में है। सार्क के ठंडे बस्ते में होने की वजह से अफगानिस्तान को भी इसका नुकसान हो रहा है, क्योंकि देखो सार्क एक इंपॉर्टेंट टूल का काम करता है अफगानिस्तान के लिए। अफगानिस्तान सार्क के माध्यम से इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बाकी कंट्रीज के साथ अपना कोऑपरेशन और ज़्यादा इन्हेंस कर सकता है। तो इंडिया को कोशिश करनी चाहिए बाकी रीजन्स की वजह से और इवन अफगानिस्तान के लिए भी सार्क को फिर से रिवाइव किया जाए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया अफगानिस्तान की सिचुएशन के बारे में, इंडिया को अभी फिलहाल क्या कुछ करना चाहिए। काफ़ी सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। फिलहाल इंडिया को कोशिश करनी चाहिए कि अफगानिस्तान में इलेक्शंस ठीक से कंडक्ट हों, हर प्रकार की मदद मुहैया करवानी चाहिए, डेवलपमेंट असिस्टेंस, बड़े प्रोजेक्ट्स डेवलप करने चाहिए, मिलिट्री असिस्टेंस में भी हेलीकॉप्टर्स दिए जा सकते हैं, सार्क को रिवाइव किया जाए और लास्ट में चाबहार पोर्ट को डेवलप करने के प्लान से इंडिया पीछे ना हटे। तो पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। Next article hip replacement device के बारे में है। आप जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री के इन टॉपिक्स के साथ आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। बेसिक्स की बात पहले करते हैं। कई सारी बीमारियों की वजह से for example arthritis, hip joint जो है वो इफेक्टिवली काम करना बंद कर देते हैं। यहां पर देखो हिप जॉइंट में खराबी आ गई तो इस वजह से काफी पेन होता है। इसका एक अल्टरनेटिव ये है, डॉक्टर्स सर्जरी करके एक आर्टिफिशियल जॉइंट हिप डिवाइस डालें जो कि मेटल और प्लास्टिक का बना हो। इसी प्रकार का एक आर्टिफिशियल डिवाइस लॉन्च किया गया था 2003 में डीपी कंपनी के द्वारा। ये डीपी जो कंपनी है वो जॉनसन एंड जॉनसन की सब्सिडरी कंपनी है। 2003 में यह डिवाइस लॉन्च किया गया था डीपी के द्वारा, जिसका नाम था आर्टिकुलर सरफेस रिप्लेसमेंट और एएसआर हिप इंप्लांट। लेकिन अब ध्यान दीजिएगा, कुछ ही समय बाद जिन पर्सन्स में ये आर्टिफिशियल डिवाइस इंप्लांट किया गया, खबरें निकल के आई कि जिस मेटल का इस्तेमाल किया गया था इस आर्टिफिशियल हिप डिवाइस में, वो टॉक्सिक हो गया है, यानी उस मेटल से कचरा निकल रहा है।
तो कचरा निकलने की वजह से वो पेशेंट जिसमें ये डिवाइस डाला गया था आर्टिफिशियल रूप से, उस पेशेंट में टिश्यूज डैमेज होने लगे, उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा दर्द होने लगा, बहुत ज़्यादा जलन होने लगी। तो दो साल बाद यानी 2005 में ही डॉक्टर्स ने कहना स्टार्ट कर दिया जॉनसन एंड जॉनसन को कि भैया आपने जो प्रोडक्ट बनाया है ये प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, इसके बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहे हैं। लेकिन फिर भी जॉनसन एंड जॉनसन ने काफ़ी देरी की और अपने प्रोडक्ट को रिकॉल नहीं किया मार्केट से। उसके बाद जब बहुत सारे केसेस सामने आए इस प्रकार के, 2010 में जॉनसन एंड जॉनसन ने अपने इस प्रोडक्ट को वापस बुला लिया मार्केट से। लेकिन इंडिया का जो रेगुलेटर है central drugs standard control organisation या फिर C D S C O, ये जो रेगुलेटर है वो जागा 2010 में। 2010 में इन्होंने अलर्ट जारी की इस डिवाइस के बारे में। अब देखो सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यही उठता है, 2005 में जब डॉक्टर्स ने कहना स्टार्ट कर दिया था जॉनसन एंड जॉनसन को कि आप अपना प्रोडक्ट वापस ले लीजिए मार्केट से, बहुत सारे हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं इस प्रोडक्ट को अगर इंप्लांट किया जाता है पेशेंट्स में। पांच साल का समय क्यों लिया जॉनसन एंड जॉनसन ने इस प्रोडक्ट को वापस बुलाने में? हालांकि इंडिया में जिन पेशेंट्स के अंदर ये आर्टिफिशियल डिवाइस इंप्लांट किया गया था उनकी फिर से सर्जरी की गई और उस सर्जरी को पैसे को रिम्बर्स किया गया है जॉनसन एंड जॉनसन के द्वारा। लेकिन देखो बात यहां पे रिम्बर्समेंट की नहीं है, बात यहां पर है कंपनसेशन की। वो पेशेंट्स जिनमें इस डिवाइस को इंप्लांट किया गया था उनको बहुत ज्यादा दर्द का सामना करना पड़ा, उनको ऐसी सिचुएशन का सामना करना पड़ा जिसके अंदर ना सिर्फ उनको अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ा बल्कि उनकी मोबिलिटी, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की जो क्षमता है वो भी बुरी तरह से प्रभावित हुई। तो ना सिर्फ जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी को ऐसे पेशेंट्स को रिम्बर्स करना चाहिए बल्कि उनको कंपनसेशन भी देनी चाहिए। एग्जाम्पल दिया जाता है यूएसए का। यूएसए में केस स्टार्ट हुआ खराब डिवाइस के कारण, जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी के खिलाफ केस चला यूएसए में और यूएसए की एक कोर्ट ने आदेश दिया जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी को कि आप इस खराब डिवाइस की वजह से डैमेज दीजिए 8.3 मिलियन डॉलर्स का। इसमें से देखो तीन लाख अड़तीस हजार डॉलर्स तो सिर्फ रिम्बर्समेंट के लिए हैं। रिम्बर्समेंट और कंपनसेशन में फर्क समझ रहे हो ना आप। मान लीजिए डॉक्टर किसी पेशेंट की गलत सर्जरी कर देता है, दो महीने बाद डॉक्टर कहता है हाँ मैं मानता हूं मेरी गलती है, मैं आपकी फिर से सर्जरी कर दूंगा और वो मैं फ्री में करूंगा। तो ये तो देखो हुआ रिम्बर्समेंट। लेकिन पेशेंट कहता है कि आपकी गलत सर्जरी की वजह से मुझे इतना पेन हुआ, मेरी जॉब चली गई और भी मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा, उसके लिए आप मुझे अतिरिक्त पैसा दीजिए, आप मुझे कंपनसेशन दीजिए। तो यूएसए की कोर्ट ने आदेश दिया जॉनसन एंड जॉनसन को कि आप वो पेशेंट्स जिनको आपके डिवाइस की वजह से बहुत ज़्यादा पेन हुआ है, उनको बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा है, ऐसे लोगों को आप आठ मिलियन डॉलर्स की कंपनसेशन दीजिए। इन सबको देखते हुए इंडिया की सरकार भी जागी 2017 में।
सरकार ने एक इन्वेस्टिगेटिव कमेटी का गठन किया इस मुद्दे पर जांच करने के लिए, और इन्वेस्टिगेटिव कमेटी ने पाया कि डीपी जो सब्सिडरी कंपनी है जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी की, वो अपनी जिम्मेदारी से भाग रही है। इंडिया में पंद्रह हजार आठ सौ उनतीस एएसआर हिप इम्प्लांट्स को इंपोर्ट किया गया था, लेकिन सर्जरी हुई सिर्फ सैंतालीस सौ। बारह सौ पिचानवे जो अनयूज्ड इम्प्लांट्स हैं वो वापस लौटा दिए गए डीपी कंपनी को। लेकिन देखो क्वेश्चन ये उठता है, सैंतालीस सौ सर्जरीज हुई, डिवाइस इंपोर्ट हुए थे पंद्रह हजार आठ सौ उनतीस, बाकी जो ये डिवाइसेस हैं वो कहां पर गए? क्या जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी की जिम्मेदारी नहीं है कि अगर उन्होंने मार्केट से किसी प्रोडक्ट को वापस बुलाया है तो वो ये इंश्योर करना कि सारे के सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो वापस आ जाएं जो अनयूज्ड हैं। जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी ने जाहिर है अपनी जिम्मेदारी को ठीक से नहीं निभाया। हमारे देश में देखो एक एक्ट है drug and cosmetics act, DCA act. ये एक्ट विक्टिम्स को यानी पीड़ितों को कंपनसेशन दिलवा सकता है, लेकिन देखो इस एक्ट में काफी ज्यादा खराबियां हैं। ये एक्ट ड्रग और डिवाइस के बीच किसी प्रकार का डिफरेंस करता ही नहीं, यानी खराब ड्रग पे जो कंपनसेशन पेशेंट के द्वारा मांगी जाती है उसी प्रकार की कंपनसेशन मिलेगी खराब डिवाइस की वजह से भी। तो इस एक्ट की सहायता से ज्यादा कंपनसेशन नहीं मांगी जा सकती जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी से। तो एक दूसरा सॉल्यूशन ये हो सकता है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986, इस एक्ट की सहायता से कंपनसेशन मांगी जाए कंज्यूमर्स के द्वारा जॉनसन एंड जॉनसन से। लेकिन देखो आपको भी पता है कि कंज्यूमर एंड प्रोटेक्शन एक्ट 1986 से संबंधित कितने सारे केसेस हमारी कोर्ट्स में पेंडिंग हैं। या तो एक स्पेशल कोर्ट इस्टेब्लिश की जाए, फास्ट ट्रैक कोर्ट, जो कि इस इश्यू से संबंधित केसेस का जल्द से जल्द निपटारा करें। सरकार को इस इशू के ऊपर सीरियसनेस दिखानी होगी। देखो उन्नीस सौ चौरासी में जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, उस ट्रेजेडी के विक्टिम्स को अभी तक इंसाफ नहीं मिल सका है, यानी प्रॉपर कंपनसेशन नहीं मिल सकी है। अभी तक सरकार का जो रवैया है इस इशू के ऊपर वो संतोषजनक नहीं है, यानी सेटिस्फैक्शन देने वाला नहीं है। ड्रग कमिश्नर के द्वारा रिकमेंड किया गया कि इस, इस पूरे इशू की सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया और कहा कि नहीं, इस इशू पर सीबीआई इंक्वायरी नहीं होनी चाहिए। फिर मामला गया कोर्ट में। हाल फिलहाल में देखो जुडिशरी ने काफी स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया है इन इश्यूज पर। कुछ दिनों पहले एक मामला सामने आया था मुंबई हाई कोर्ट में, Glenmark pharmaceuticals versus Galpha laboratories. इस केस में मुंबई हाई कोर्ट ने आदेश दिया कंपनी को कि आप डेढ़ करोड़ का डैमेज यानी डेढ़ करोड़ की भरपाई कीजिए, क्योंकि आप लगातार ड्रग्स सेफ्टी नॉर्म्स का उल्लंघन कर रहे थे। उम्मीद एक बार फिर से यही की जाती है जुडिशरी इस इशू पर भी एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेगी और सिग्नल जाएगा मल्टीनेशनल कंपनीज के बीच कि देखो सिर्फ पैसा कमाना आपका मकसद नहीं होना चाहिए। आप ड्रग्स को डेवलप कर रहे हो, आप इस प्रकार के मेडिकल डिवाइसेस को डेवलप कर रहे हो, आपकी एक स्पेशल ड्यूटी बनती है पेशेंट्स की तरफ, यानी पेशेंट्स की केयर करना आपकी जिम्मेदारी है। आपके डेवलप किए गए ड्रग से, आपके डेवलप किए गए डिवाइसेस की वजह से अगर पेशेंट्स को नुकसान पहुँचता है तो ये पेशेंट्स के द्वारा आपके ऊपर दिखाए गए ट्रस्ट का ब्रीच है, ट्रस्ट का वायलेशन है और इसकी कीमत आपको चुकानी पड़ेगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया आर्टिफिशियल हिप इम्प्लांट्स के बारे में। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल सीरिया इशू के बारे में है। देखो 2011 में सिविल वार स्टार्ट होता है सीरिया में और 2015 के आसपास असद रेजीम जो रूल कर रहे हैं काफी लंबे समय से सीरिया में, उनकी हालत काफी कमजोर थी। लेकिन उसके बाद असद रेजीम की हालत में चेंज आया क्योंकि ईरान द्वारा ट्रेंड शिया मिलिशियास ने और रशिया ने मदद देना स्टार्ट किया असद रेजीम को, और आज ऑलमोस्ट सिविल वार खत्म हो चुका है सीरिया में। वहाँ पर अभी देखो एक तो जगह है इडलिब, लोकेशन आप देख लीजिए इडलिब की, यहाँ पर रिबल्स का अभी भी कब्जा है और कुछ रिबल्स ऐसे हैं जिनको टर्की भी अपना समर्थन दे रहा है। और सीरिया का एक इलाका कुर्द वहाँ पर अपना कब्जा जमाए हुए हैं, लेकिन देखो कुर्द ऑटोनॉमी चाहते हैं। कुर्द अलग से देश की मांग फिलहाल वहाँ पर नहीं कर रहे हैं। वो कहते हैं हमें सीरिया के अंदर ही रहना है, हमें सिर्फ ऑटोनॉमी चाहिए। यानी कुर्द्स के साथ असद रेजीम पॉलिटिकल बातचीत करेगा। लेकिन इडलिब जो लास्ट प्रोविंस है वहाँ पर अभी रिबल्स का कब्जा है। इस सिटी पर, इस प्रोविंस पे अपना कब्जा जमाने के लिए असद रेजीम अब अपना प्रयास करेगा। तो कहा यह जा रहा है कि इदलिब पे जो अटैक किया जाएगा अभी, वो लास्ट बैटल होगी सीरिया की। अभी हाल फिलहाल में सीरिया की फोर्सेस ईरान द्वारा ट्रेंड जो शिया मिलिशियास हैं और इवन रशिया की फोर्सेस मोबिलाइज हुई हैं इडलिब सिटी के आसपास। इवन रशिया की जो नेवी है, नेवल फोर्सेस भी रशिया की मोबिलाइज हुई हैं मेडिटेरेनियन सी में। यहाँ पर कहने का एसेंस साफ है, असद रेजीम की फोर्सेस ईरान द्वारा ट्रेंड शिया मिलिशियास की सहायता से और रशियन फोर्सेस की सहायता से कोशिश करेंगी कि इडलिब सिटी को भी रिबल्स से आजाद करवाया जाए। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो इडलिब की जो लड़ाई है वो आसान नहीं होगी। क्यों? इडलिब में अभी ऑलमोस्ट दस हजार के आसपास रिबल्स हैं। इडलिब में फिलहाल तीस लाख पॉपुलेशन है, तीन मिलियन पॉपुलेशन है इडलिब की, और दस लाख लोग रिफ्यूजीज की फॉर्म में भी हैं।
इसलिए अगर इडलिब प्रोविंस पे सीधा सीधा अटैक किया जाता है सीरियन फोर्सेस के द्वारा तो ह्यूमन कैजुअलिटीज बहुत ज्यादा होंगी, यानी सिविलियंस की कैजुअलिटीज बहुत ज्यादा होंगी। यूएन के द्वारा यह भी कहा जा रहा है कि इडलिब सिटी के ऊपर अटैक करने से पहले एक ह्यूमन कॉरिडोर चालू किया जाए ताकि जो लोग इडलिब से वापस आना चाहते हैं, सीरिया के अंदर दूसरे इलाकों में जाना चाहते हैं इडलिब से, वो इडलिब से आ सकें सेफ मैनर में और सीरिया के दूसरे इलाकों में जा सकें। मतलब कहने का यह है कि इडलिब में रहने वाले सिविलियंस को जान बचाने का पूरा पूरा मौका देना चाहिए। आर्टिकल में यह भी कहा जाता है कि देखो, टर्की अभी समर्थन दे रहा है कुछ रिबल्स को। टर्की पूरी तरह से विरोध कर रहा है कि इडलिब सिटी के ऊपर अटैक ना किया जाए सीरियन फोर्सेस के द्वारा। टर्की को यह भी लगता है कि अगर इडलिब के ऊपर अटैक किया जाता है तो टर्की में रिफ्यूजी क्राइसिस आ जाएँगे। यहां पर देखो, रिफ्यूजी क्राइसिस आ जाएँगे टर्की के अंदर और टर्की ऐसा कतई नहीं चाहता। इवन रशिया के सामने भी दुविधा है। अगर रशिया साथ देता है असद रेजीम का इडलिब के ऊपर अटैक करने में, टर्की जो है वो नाराज हो जाएगा रशिया से। रशिया फिलहाल टर्की को नाराज नहीं करना चाहता क्योंकि टर्की के जो रिलेशंस हैं यूएसए के साथ फिलहाल अच्छे नहीं हैं। रशिया ये चाहता है टर्की हमारा दोस्त बना रहे और यूएसए के साथ रिलेशंस टर्की के खराब ही रहें। असद रेजीम ये चाहता है कि रशिया डिप्लोमेटिक बैटल्स भी लड़े इदलिब प्रोविंस के ऊपर अटैक के लिए और इवन एयर पावर भी अच्छी खासी प्रोवाइड करे रशिया, ताकि हम इडलिब सिटी पे आसानी से कब्जा कर सकें। लेकिन देखो, सिचुएशन काफी ज्यादा गंभीर है, काफी ज्यादा सेंसिटिव है और काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। जो भी एक्टर हैं इस पूरी सिचुएशन में, उन सबको ये इंश्योर करना होगा कि सिविलियंस की कैजुअलिटीज कम से कम हो जब इसी सिटी पे किसी प्रकार का कंफ्लिक्ट हो। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया सीरिया इशू के बारे में। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज हमने तीन इश्यूज पे फोकस किया। सबसे पहले अफगानिस्तान के बारे में, दूसरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया आर्टिफिशियल हिप रिप्लेसमेंट के बारे में और तीसरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया सीरिया के बारे में। Thank you, thank you very much for discussion.